यहोशु अध्याय तीन बिहान को यहोशु सबेरे उठा और सब इस्राइलियों को साथले शित्तिम से कूच कर यर्दन के किनारे आया और वे पार उतरने से पहले वही टिक गए और तीन दिन के बाद सरदारों ने चावनी के बीच जाकर प्रजा के लोगों को यहाँ आग्या दी कि जब तुमको अपने परमिश्वर यहोवा की वाचा का संदुक और उसे उठाय हुए लेवी याजग भी देख पड़े तब अपने स्थान से कूच करके उसके पीछे पी किस मारग से तुमको चलना है क्योंकि अब तक तुम इस मारग पर होकर नहीं चले फिर यहोश्व ने प्रजा के लोगों से कहा तुम अपने अपने आपको पवित्र करो क्योंकि कल के दिन यहोवा तुमारे मद्ध में आश्चर कर्म करेगा तब यहोश्व ने याजगों स आज की दिन से मैं सब इस्राइलियों के सनमुख तेरी प्रशंसा करना आरंब करूंगा। जिससे वे जानले कि जैसे मैं मुसा के संग रहता था, वैसे ही तेरे संग भी रहूं। और तु वाचा के संदुक के उठाने वाले याजकों को यहां आग्या दे कि जब तुम में खड़े रहना। तब यहोशु ने इस्राइलियों से कहा कि पास आकर अपने परमिश्वर यहवा के वचन सुनो। और यहोशु कहने लगा कि इससे तुम जान लोगों कि जीवित परमिश्वर तुम्हारे मध्ध में है। और वह तुम्हारे सामने से निसंदेह कनानिय हितियों, हिवियों, परीजियों, गिरगाशियों, एमोरियों और यबुसियों को उसके देश में से निकाल देगा। सुनो, पुत्वी भर के प्रभु की वाचा का संदूक तुम्हारे आगे-ागे यर्दन में जाने पर है। इसलिए अब इस्राइल के गोत्रों में से बा यर्दन के जल में पढ़ेंगे, उस समय यर्दन का उपर से बहता हुआ जल थम जाएगा और धेर होकर ठहरा रहेगा। सो जब प्रजा के लोगों ने अपने डेरों से यर्दन पार जाने को कूच किया और याजक वाचा का संदूक उठाए हुए, प्रजा के आगे-ागे चले और संदूक के उठाने वाले यर्दन पर पहुचे और संदूक के उठाने वाले याजकों के पाव यर्दन के तीर के जल में डूब गए, यर्दन का जल तो कटनी के समय के सब दिन कडारों से उपर बहरा था। तब तो जो जल उपर की ओर से बहरा था, वह बहुत आदाम नगर के पास जो सार्तान के निकट है रुक कर एक धेर हो गया और दिवार सा उठा रहा और जो जल अराबा का ताल जो खारा ताल भी कहलाता है उसकी और बहा जाता था वह पूरी दिसे सुख गया और प्रजा के लोग यरियो के सामने पार उतर गए और याजक यहवा की वाचा का संदुक उठाये हुए यर्दन के बीचो बीच पहुचकर स्थल पर स्थिर खड़े रहे और सब इस्राइली स्थली स्थल पार उतरते रहे निदान उस सारी गाती के लोग यर्दन पार हो झाल झाल